गाइस, आपने arbi ki sabji तो बहुत खाया होगा, सभी के घर में बनती है और काफ़ी लोगों की फेवरेट होती है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें नहीं पसंद होती है अरबी। तो आज मैं आप लोगों को एकदम नया तरीका arbi ki sabji बनाने का बताने जा रही हूँ। एक बार आप इस तरीके को बना के खिला देंगे घर में ना, तो सभी की फेवरेट हो जाएगी अरबी और सभी उंगलियाँ चाट चाट के खाने पे मजबूर हो जाएंगे। एकदम सिंपल सा और एकदम नया तरीका बनाना बताने जा रही हूँ सब्जी का। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा और घर पे अरबी की इस तरीके से सब्जी बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। तो सब्जी बनाने के लिए आप ले लीजिए अरबी। अरबी का हमें छिलका उतार लेना है। ध्यान रखिएगा कि अरबी में हल्का खुजराहटपन होती है, तो आप अगर अरबी को छिलका निकाल रहे हैं तो हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिएगा, उसके बाद छिलका निकालना शुरू करिएगा। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने छिलका उतार लिया है। बाकी जो अरबी बची हुई है आप उसका भी छिलका इसी तरीके से निकाल लीजिए। आइए हम मसाले देख लेते हैं हमें क्या-क्या चाहिए सब्जी बनाने के लिए। तो मैंने लिया है यहाँ पर एक चम्मच धनिया पाउडर, इसी के साथ मैं ऐड कर रही हूँ इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में ऐड करेंगे हम लाल मिर्ची पाउडर। तो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं सब्जी जितना स्पाइसी बनाना चाहते हैं। मैंने यहाँ पर एक चम्मच इस्तेमाल किया है। इसी के साथ इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच साहूजी गरम मसाला। आप कोई भी सब्जी मसाला इस्तेमाल कर सकते हैं जिसका फ्लेवर आपको पसंद है। एक चम्मच कस्तूरी मेथी ऐड किया है मैंने। थोड़ा सा पानी डाल के और मसाले को मिक्स कर देंगे। इस तरीके से आप मसाले को मिक्स करके और 10 मिनट सेट होने के लिए छोड़ते हैं ना, तो मसाला अच्छे से सेट हो जाता है और फिर जब इसका इस्तेमाल करके आप सब्जी बनाएंगे तो सब्जी ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो हम इसे ढक देंगे ताकि मसाले की खुशबू बाहर ना जाए। अरबी का छिलका उतारने के बाद मैंने अरबी को पानी में डाला था, इसे हम दो बार अच्छे से धो लेंगे ताकि जो भी गंदगी हो वो साफ़ हो जाए। उसके बाद अरबी को हमें जो है पानी सुखाना है, क्योंकि हमने इसे पानी में धोया हुआ है और अरबी में जो है ना चिपचिपापन होता है, इसीलिए इसे हम एक कॉटन के कपड़े पे रख देते हैं सूखने के लिए। फैन के नीचे रख देंगे तो 10 मिनट में सारा पानी निकल जाएगा। ग्रेवी बनाने के लिए एक बर्तन मैंने गर्म होने के लिए रखा है और इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप ऑयल की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं, वैसे सब्जी में ऑयल थोड़ा ज़्यादा रहता है तो सब्जी ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। ऑयल गर्म होने के बाद आधा चम्मच मैंने यहाँ पर मेथी दाना ऐड किया है, आधा चम्मच अजवाइन ऐड करेंगे और आधा चम्मच मैंने यहाँ पर जीरा ऐड किया है। अरबी में बादीपन होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पर मेथी और अजवाइन का इस्तेमाल किया है। अगर आप नहीं पसंद करते हैं फ्लेवर तो स्किप कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें बारीक चॉप की हुई प्याज ऐड करेंगे और सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। मीडियम फ्लेम पे हमें यहाँ पर मसाले को पकाना है। जैसे ही प्याज हल्की सी सॉफ्ट होती हुई आपको दिखाई दे, फिर इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। इसे भी अच्छे से हम मिक्स करते हुए कुछ सेकंड तक पका लेते हैं। बहुत ज़्यादा हमें ब्राउन नहीं करना है प्याज और पेस्ट को।
प्याज का सारा जूस निकल गया है, प्याज काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। साथ में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाला जले नहीं। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और मिक्स करते हुए पका लेंगे। तीन चार मिनट में आप देखेंगे कि मसाला पक चुका होगा और ऑयल अलग अलग दिखाई देने लगेगा। फिर इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, सिर्फ कलर के लिए मैंने सब्जी में इस्तेमाल किया है। मिक्स करने के बाद आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा कलर दिखाई दे रहा है। अब इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट। दो मीडियम साइज़ का टमाटर मैंने ग्राइंड करके पेस्ट रेडी किया था। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम जो है पका लेंगे। साथ में ऐड कर देते हैं हम यहाँ पर स्वादानुसार नमक। मसाला में नमक ऐड करने से सब्जी ज़्यादा टेस्टी बनती है और मसाला जलता नहीं है। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद कैप लगा के लो फ्लेम पे हम इसे 10 मिनट पकने के लिए छोड़ देते हैं। जब तक मसाला पक रहा है, आइए बाकी की तैयारी करेंगे। अरवी का पानी सूखने के लिए मैंने रखा था। अरवी बहुत ही बढ़िया से सूख चुकी है। ये देखिए बिल्कुल भी पानी इसमें दिखाई नहीं दे रहा है। उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पर एक कद्दूकस करने के लिए ग्रेटर। तो यहाँ पर मैंने ये मोटा वाला ग्रेटर लिया है और इसमें हम कद्दूकस कर लेंगे अरवी को। तो अरवी का इस्तेमाल करते समय जो है ना, आप छिलका निकाल रहे हो या फिर कद्दूकस कर रहे हो, उस समय आपके हाथों में खुजली हो सकती है, तो आप अपने हाथ में ऑयल लगा लीजिएगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से मोटे मोटे लच्छे तैयार हो गए हैं अरवी के। अब इसमें हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। तो मैंने यहाँ पर ये थोड़ा सा ऊपर से छिड़काव किया है, लाल मिर्ची पाउडर का छिड़काव करेंगे। और इसी के साथ मैंने लिया है यहाँ पर सरसों का तेल। तो दो तीन चम्मच सरसों का तेल इस्तेमाल कर दीजिएगा ऊपर से, जिससे कि और भी जो है बढ़िया और स्वादिष्ट सब्जी बनेगी। आधा नींबू का रस यहाँ पर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि आपको पता है अरवी जो है बादी होती है और इसमें खुजलाहट होती है, तो नींबू का इस्तेमाल करने से खुजलाहट कम होगी और बादीपन हल्का कम हो जाता है। तो इस तरीके से आप मिक्स कर दीजिए। लच्छे को मिक्स करने के बाद अब हमें इसे हल्का फ्राई कर लेना है। तो फ्राई करते समय आपको अलग से ऑयल डालने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, बस इसे फ्राई पैन में डालिए और अलट पलट करते हुए फ्राई कर लेंगे। जितना हमने सरसों का तेल इस्तेमाल किया है उतने में अरवी फ्राई हो जाएगी। जैसे जैसे अरवी के लच्छे फ्राई होंगे आप देखेंगे कि कलर चेंज हो जाएंगे, सारा जूस निकल जाएगा और अरवी के लच्छे पके हुए आपको दिखाई देंगे। लच्छे तैयार हो चुके हैं, इन्हें हम साइड में रखेंगे। आइए मसाला चेक कर लेते हैं। लगभग कि बारह पंद्रह मिनट हो रहा है मसाले को पकाते समय। बीच में मैंने दो बार मसाले को मिक्स किया हुआ था। तो बहुत ही प्यारा सा कलर मसाले का दिखाई दे रहा है, ऑयल काफ़ी अलग अलग दिखाई देने लगा है। अब इसमें हम ऐड करेंगे अरवी के लच्छे को। तो गरम-गरम अरवी के लच्छे को जब आप मसाले के साथ मिक्स करते हो तो अच्छे से जो है मिक्स हो जाता है और मसाले का जो फ्लेवर रहता है ना वो लच्छे में बहुत ही बढ़िया से आ जाता है।
तो अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप पानी की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये एक गिलास पानी का इस्तेमाल किया हुआ है। मिक्स करने के बाद हम ऊपर से ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड किया है मैंने। कैप लगा के मीडियम फ्लेम पे हम चार पाँच मिनट छोड़ देते हैं पकने के लिए। थोड़ी देर के बाद मैंने कैप उठाया है, आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा कलर सब्जी का दिखाई दे रहा है और ये हमारी अरबी की एकदम नए तरीके की सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। इस सब्जी को आप रोटी, चावल किसी के भी साथ सर्व कर सकते हो, खाने में सभी के साथ ये बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। बच्चे अक्सर अरबी खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप मेरे तरीके से अरबी बना के देंगे तो उन्हें बहुत ही पसंद आएगी और एकदम चाव से खाएंगे मांग मांग के। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को arbi ki sabji बनाने का मेरा ये नया तरीका पसंद आया होगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल पर नया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि ऐसी रेसिपी आप लोगों को मिलती रहे। मैं मिलती हूँ एक नई रेसिपी में। Bye guys.